जी अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हो Rising Kashmir और मैं हूं Arif Rashid. मैं इस वक्त Chadoora असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में मौजूद हूं। मेरे साथ अभी मौजूद हैं Ali Mohammad Dar, जिन्होंने रिसेंटली Chadoora असेंबली से अपने इंतखाबात जीते हैं। ये एनसी के टिकट पे इन्होंने इलेक्शन लड़ा है। और डार साहब, आपका Rising Kashmir में खैर मकदम है।
शुक्रिया।
डार साहब, आपने रिसेंटली असेंबली इंतखाबात Chadoora से जीते जीता है और लोगों को आपसे बहुत सारी उम्मीदें हैं। कैसे देखते हो आप इस चीज़ को?
ये Chadoora के वोटर वोटरन की कामयाबी है, जिनका मैं दिल की अमीक गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ और उम्मीद है हम अल्लाह ताला हमें हिम्मत दे कि हम उनके जो तवक़्क़ात है हम उनको पूरा करें कर लेंगे।
डॉक्टर साहब, अगर हम बात करेंगे आपकी पॉलिटिकल करियर की, तो आपने कब से पॉलिटिकल करियर आपने स्टार्ट किया था?
देखिए, आप यकीन नहीं करोगे कि मैं मेरे शुरुआत सियासत में कब हुए। उस वक्त मैं आठवीं नौवीं जमात में ही पढ़ रहा था, जब यहाँ महज रायशुमारी का दौर दौरा था, तो वो जो उस जमात के अहदेदारान मेंबरशिप के लिए घूम रहे थे, मैं उनके साथ चलता था। फिर जब मैं कॉलेज में पढ़ रहा था, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बेमना, उसी दौरान हमारे जो उम्मीदवार है उम्मीदवार थे उन दिनों अब्दुल समद मीर साहब, वो मुझे कॉलेज ही आया तो उसने मुझे अपने साथ उठाया। तो शुरुआत 75 से ही मैंने सियासत में हिस्सा लेने की ये हिस्सा लिया है।
डॉक्टर साहब, अगर हम बात करेंगे Chadoora assembly constituency development project की, बहुत सारे ऐसे विलेजेस हैं जहां अभी तक मतलब ऐसी डेवलपमेंट नहीं हुई है और आपको लोगों ने इस बार चुना है, मौका दिया है आपको, क्या जो उन लोगों के मसाइल हैं वो क्या इन पाँच सालों में पूरी तरह कंप्लीट हो जाएंगे?
Chadoora में लोगों की काफ़ी मुश्किलात है। Chadoora में डेवलपमेंट की इस हद तक ज़रूरत है, अल्लाह मुझे हम, हम, हिम्मत दे कर सकूं तो मुझे उम्मीद है मैं उनके तवक़्क़ात को पूरा करने में कामयाब होगा और मैं अपनी कामयाबी तभी समझूंगा जब मैं लोगों के मसाइल और लोगों के तवक़्क़ात पूरा कर सकूं।
हम बात करेंगे डिलिमिटेशन हुआ, बडगाम के दो असेंबली सेगमेंट्स को नॉर्थ कश्मीर के, के साथ जोड़ा गया, बीरवा और बडगाम, तो इससे कुछ लोगों की जो मुश्किलातें हैं वो बढ़ गई या दूर हो गई?
देखिए, मैं आपको सफाई से एक बात बता दूंगा, बीजेपी सरकार ने जो डिलिमिटेशन की, उनकी नीयत ठीक नहीं थी। इनको ये अंदाज़ा था हम लोगों को एक जगह से लेके दूसरी जगह लेंगे, शायद नेशनल कॉन्फ्रेंस कमज़ोर होगी। ये देखो अल्लाह ताला हम पर मेहरबान हो गए, उसी से हमें फ़ायदा मिला ज़्यादा। वरना कहाँ से बीरू, कहाँ से बड़गाम पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी उनको बारामूला दी गई, कहाँ से शोपियां, पुलवामा, तो उनको सेंट्रल कश्मीर से मिला दिया। तो ये नाइंसाफ़ी थी। इसी तरह जब असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसीज़ की डिलिमिटेशन हम देखेंगे, कहीं कहीं जगहों पर उन्होंने इतना गलत किया कि अंदाज़ा नहीं था। तो अल्लाह ताला हम पर मेहरबान हो गए, वोटर तो वही थे, उन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस का साथ दिया तो हमें कामयाबी मिली। अगर आज आप रिजल्ट देखेंगे, आप खुद ही अंदाज़ा लगाए कि उनकी डिलिमिटेशन करने से हमें कितना फ़ायदा मिला। तो उनकी नीयत ख़राब थी। इससे ये साबित होता, कभी हरगिज़ भी ये नहीं सोचना कि मैं कोई तखरीबी पॉलिसी करूं। तो उन पर अल्लाह देखते हैं, तो वो उसका बदला ज़रूर करता है। तो उन उस, जो उनकी नीयत थी उसका बदला उनको मिल गया।
तो अगर हम बात करेंगे Chadoora Constituency की, कॉन्स्टिट्यूएंसी में क्या मैनिफेस्टो रखा है इस बार, कौन से प्रोजेक्ट?
देखिए, Chadoora में डेवलपमेंट की काफ़ी ज़रूरत है। आप देखिए, Chadoora का अस्पताल सब डिस्ट्रिक्ट नाम का, बल्कि मैं मुझे ये कहने में कोई हिचकिचाहट नहीं है कि वहाँ हेल्थ सेंटर की फैसिलिटीज़ नहीं है। आप देखिए हेल्थ ये सी एच सी छत्रगाम, वहाँ जो पहले फैसिलिटीज़ थी, मतलब आज से बीस साल पहले, आज न होने के बराबर है, पी एच सी के बराबर नहीं है वो। यहाँ है मतलब ज़्यादतियाँ है Chadoora के साथ, नाइंसाफ़ी है, उनको दूर करने की ज़रूरत है। इसी तरह एजुकेशन सेक्टर आप देखो, आप देखो यहाँ एक बहुत ही बड़ा एरिया है क्रालपोरा, दस हज़ार से ज़्यादा आबादी है, वहाँ कोई हेल्थ सेंटर नहीं है, वहाँ कोई डिस्पेंसरी नहीं है। इसी तरह बहुत से एरियाज़ है जहाँ मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं है, एजुकेशन में काफ़ी पीछे हैं। तो देखने की ज़रूरत है, गवर्नमेंट को तवज्जो देने की ज़रूरत है Chadoora की तरफ।
तो अगर हम बात करेंगे टूरिज़्म के हवाले से, टूरिज़्म बडगाम में ह्यूज पोटेंशियल है, बहुत सारी टूरिस्ट डेजिग्नेशन है यहाँ पे, दुधपथरी है, तोसमदान है, यूसमर्ग है, दिलनाग है।
बिल्कुल
तो इस बार जो एनसी की सरकार है, क्या वो इस पे टूरिज़्म पे फोकस करेगी?
इस सरकार की प्रायोरिटी होगी। मतलब आप देखिए यूसमर्ग एक ब्यूटीफुल प्लेस है, मगर वहाँ तो ज़्यादा कोई मतलब जो होना चाहिए, जिस तरह टूरिस्ट वहाँ आन, आने चाहिए तो नहीं आते हैं, उसके कुछ रीजन्स है। हुकूमत को ये जो मतलब प्लेसेस है टूरिस्ट प्लेस, उनकी तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है।
जगह बैठे और बडगाम की जो प्रॉब्लम्स उनको दूर करें, तो कब ये होगा, ये पॉसिबल?
बहुत जल्द ज़रूर, हम एक ही जमात के हैं, हम इकट्ठे बैठ के ही बडगाम के बारे में सोच लेंगे, बडगाम की तरक्की के बारे में बात करेंगे, एक बन के हम बात करेंगे बडगाम के लिए।
ठीक। तो और आपने रिसेंटली आपने लोगों ने आपको कामयाब किया है Chadoora Constituency से, तो क्या कहना चाहोगे इन वोटर से जिन्होंने आपके हक में वोट दिया?
मैंने कई बार मीडिया के थ्रू लोगों को यकीन दिया और आपके थ्रू भी मैं, आपके ज़रिए, आपकी वसातत से भी मैं Chadoora के लोगों तक एक पैगाम पहुंचाना चाहता हूं। आप मुतमईन रहे, आपके जितने भी मसाइल है, जो भी मसाइल है, जितने भी मुश्किलात है, मैं आपको काम आऊँगा, मैं इनको पूरा करने की कोशिश करूँगा, मैं दिन रात मेहनत करूँगा और मैं आपके लिए 24 घंटे अवेलेबल होगा। जब भी आपको मेरी मदद की ज़रूरत हो मैं हाजिर हूँ, चाहे वो रात के टाइम को भी क्यों ना मेरे पास आना पड़ेगा, मैं हाजिर हूँ। तो और जो ज़्यादतियाँ आज तक Chadoora के साथ हुई है उनको मैं दूर करने की कोशिश करूँगा।
फंड होता है या विडो फंड होता है, वो बाज़ाब्ता उनको मंथली नहीं मिलता। लोग चाहते हैं वो थोड़ा सा इंक्रीज़ होना चाहिए और मंथली वो मिलना चाहिए। क्या आपकी सरकार इस मांग को पूरी करेगी?
बिल्कुल जी, हम जानते हैं इनको मतलब हर महीने मिलना चाहिए। काफ़ी टाइम दो महीने, तीन महीने, चार महीने डिले होता है। हमारी कोशिश रहेगी वक्त पर उनको मिलना मिलेगी मिलना चाहिए। और इतना ही नहीं बल्कि हमने अपने मंशूर में वादा दिया है, इसको इसमें हम इजाफा भी कर देंगे।
चलो शुक्रिया हमसे बात करने के लिए।
Thank you.